फेस्टिव सीजन की शुरुआत हो चुकी है दोस्तों। इस त्योहार खुशियों के पलों को डबल करें और घर पर ही बनाएं मीठे मीठे ये हलवाई स्टाइल besan ke laddu. ये दानेदार besan ke laddu मुंह में जाते ही खुल जाते हैं। लड्डू को परफेक्ट तरीके से बनाने के लिए मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक बने रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। अब एक कढ़ाई में ऐड करूंगी मैं आधा कप से थोड़ा सा कम घी। देखिए मैंने थोड़ा बचा लिया है। फ्लेम को लो ही रखना है। अगर आप कप और ग्राम में मेजर नहीं कर सकते तो कटोरी की मेजरमेंट लीजिए, कोई भी आपके घर जो कटोरी हो, बस सारे Ingredients उसी में मेजर कीजिएगा। अब ऐड करूंगी मैं यहाँ पे एक कप बेसन यानी कि 200 ग्राम। कटोरी का माप ले रहे हैं तो एक कटोरी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो बेसन मैंने यहाँ पे लिया है नॉर्मल जो घर पे आता है सबके, वो वाला बेसन है। अगर मोटे बेसन को आप यूज़ करेंगे तो उसके besan ke laddu तो बहुत ही बढ़िया बनेंगे। फ्लेम को लो ही रखना ताकि जो बेसन है अच्छे से भुने और इसका रंग भी बहुत अच्छा आए और इसका जो टेस्ट है बिल्कुल हलवाइयों वाला लगे, बुरबुरापन आए। शुरुआत में मैंने जब इसमें घी डाला था तो आपको लगा होगा कि घी बहुत कम है, पर ऐसा नहीं होता। स्टार्टिंग में जो बेसन है घी एब्जॉर्ब करता है और धीरे-धीरे करके उसे छोड़ता है, रिलीज़ करता है। उससे क्या होता है, धीरे-धीरे पतला होता है। तो घी कम ही डालिएगा स्टार्टिंग में। मैं ना आगे इस रेसिपी में आपके साथ एक ट्रिक Share करूंगी जो हलवाई यूज़ करते हैं besan ke laddu को बुरबुरा बनाने के लिए, तो उस टेक्निक को आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा। दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन प्रेस कर दें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। बेसन को जब हम लो फ्लेम पर कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे, थोड़ा टाइम तो लगेगा, पर जब इसका रिजल्ट आएगा तो आपको बहुत ज़्यादा खुशी होगी, क्योंकि इसके अंदर जो कच्चापन है वो नहीं रहेगा। तेज आंच पे भूनने से क्या होता है, बेसन में जला जलापन आता है, वो हमें बिल्कुल भी नहीं चाहिए। फ्लेम को लो रखना है, कंटिन्यूसली स्टर करना है। मुझे यहाँ पे बेसन को भूनते हुए लगभग 15 मिनट हो चुके हैं और देखिए ये बिल्कुल पतला हो चुका है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, फ्लोई हो चुकी है। कलर भी आप देख सकते हैं चेंज हो गया है, लाइट ब्राउन हो चुका है। थोड़ा सा टाइम और लगेगा, इसे कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है। अब आई वो टेक्निक की बारी जो मैंने आपको कहा था कि हलवाई करते हैं, हम भी वही ट्रिक अपनाएंगे। एक कटोरी में एक टेबलस्पून वाटर लेंगे और उसमें डालेंगे चुटकी भर हल्दी। आप चाहें तो फूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं। मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे और कंटिन्यूसली स्टर करना है लो फ्लेम पर।
आप देखिए इसके अंदर आपको हल्के बबल्स दिखाई दे रहे हैं। इससे क्या होगा, बेसन जो है वो फूलेगा और उससे हमारे लड्डू बिल्कुल दानेदार बनेंगे बाज़ार जैसे। ये ट्रिक ज़रूर अपनाइएगा दोस्तों, ये ट्राइड एंड टेस्टेड है बिल्कुल। लगभग पाँच मिनट के लिए इसे और भूनेंगे अच्छे से। इस टाइम पे ना आपके पूरे घर में बेसन के भूनने की खुशबू, बढ़िया सी खुशबू फैल जाएगी। आप देख सकते हैं जो बेसन है थोड़ा सा गाढ़ा होना शुरू हो गया है फिर से। घी देखिए जो मैंने बचाया था वो बचा ही हुआ है, आधा कप से कम घी यूज़ हुआ है, यानी कि 90 एम एल तकरीबन। बिल्कुल परफेक्ट इसकी कंसिस्टेंसी है, हल्की हल्की शाइन है और जो वाटर है वो भी अच्छे से एब्जॉर्ब हो चुका है। इस टाइम पे फ्लेम ऑफ कर देंगे, पर स्टर करना अभी बंद नहीं करना है, इसे दो मिनट के लिए और स्टर करना है, क्योंकि बेसन अपने आप में हीट रिटेन करके रखता है, चाहे फ्लेम ऑफ हो जाए बेसन थोड़ी देर के लिए भुनता रहता है। थोड़ी देर के लिए इसको ठंडा होने के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। बिल्कुल ठंडा नहीं करना है, ठंडा उतना ही करना है जितना आप हाथ में बर्दाश्त कर सकें। इस टाइम पे हम ऐड कर देंगे आधा टीस्पून Elaichi powder, साथ ही डालेंगे बारीक चॉप किए हुए बादाम। आप इसमें एक टेबलस्पून रोस्ट करके खरबूजे की गिरी भी ऐड कर सकते हैं। इसी टाइम पे हम ऐड कर देंगे तीन चौथाई कप Bura. छन्नी से इसको अच्छे से छान लेंगे। Bura पहले मत ऐड कीजिएगा, ध्यान रखिएगा गरम-गरम में अगर आप ऐड करेंगे तो बिल्कुल मेल्ट हो जाएगा और besan ke laddu में जो बुरबुरापन आना है, जो करारापन आना है, वो नहीं आ पाएगा। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ये जो Bura है, करारा भी कहते हैं, तगार भी कहते हैं, ये घर पे भी आप बना सकते हैं। अगर आप चाहते हैं मैं इसकी रेसिपी Share करूं तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। जो सारे Ingredients हैं उसे हाथ से अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। जब ये मिक्सचर मिक्स हो जाए उसके बाद आप हाथ में इसको बाइंड करेंगे तो देखेंगे ये बिल्कुल परफेक्टली बाइंड हो रहे हैं। अब इसे लड्डू की शेप देंगे। ऐसे ही सारे लड्डुओं को शेप कर लेंगे। तैयार है ये बिल्कुल खाने के लिए। इस त्यौहार घर पर ही बनाएं कुछ मीठा और सबका मुंह मीठा कराएं। मैं मिलूंगी ऐसी ही और tasty halwai style with tips and tricks recipes. तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.